Next question, A particle of mass m is moving in a horizontal circle of radius r with uniform speed v. When it moves from a point to a diametrically opposite point, uh, options हैं पहला kinetic energy changes by, uh, mv square by 4, momentum does not change, momentum changes by, uh, 2 mv। चौथा ऑप्शन है kinetic energy changes by half, नहीं, uh, m v square, uh, ये काइनेटिक एनर्जी में चेंज होएगा। नाउ अगर हम बात करें पार्टिकल की, अगर उसने, uh, लेट्स से सर्कुलर मोशन हो रहा है, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, सो इस केस में अगर हम बात कर रहे हैं इस पॉइंट से कोई पार्टिकल यहाँ से चला है वी वेलोसिटी से और इस डायरेक्शन में, आ, ऐसे चल के आया, अब इस डायरेक्शन में उसकी वेलोसिटी हो गई। नाउ इस केस में पहले आपका मोमेंटम, इनिशियल मोमेंटम था एम वी, इसको हमने पॉजिटिव डायरेक्शन बोला है, और फाइनल मोमेंटम हो गया माइनस एम वी। तो आपका delta P which is final momentum minus initial momentum, आ, वो हो गया change in momentum final minus, uh, initial momentum, आ, उसका मैग्नीट्यूड जो है, आ, वो आ जाएगा टू एम वी, राइट। सो इसका चेंज इन मोमेंटम हो गया two M V, which means, uh, option number C अपना राइट चॉइस है। नाउ बाकी ऑप्शन भी एक बार चेक कर लेते हैं कि उसकी काइनेटिक एनर्जी में क्या चेंज आया है। काइनेटिक एनर्जी अगर हम देखेंगे यहाँ पे तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी हुई आपकी half M V square, kinetic energy final हुई half M, uh, V square, which means change in kinetic energy is zero. तो पहले और चौथे ऑप्शन में जब हम कहते हैं कि एम वी स्क्वायर बाय फोर या एम वी स्क्वायर, तो आपका वो ऑप्शन सही नहीं है, बिकॉज इस केस में काइनेटिक एनर्जी में चेंज जीरो है, राइट, जो पहले थी। एक चीज़ और जो यहाँ हमें ध्यान रखनी है कि काइनेटिक एनर्जी का चेंज जो है, ऑलराइट, एक चीज़ जो ध्यान रखनी है वो ये है कि काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू आपकी स्पीड की या डायरेक्शन पे डिपेंड नहीं करती है, वेलोसिटी की डायरेक्शन पे डिपेंड नहीं करती है। Kinetic energy is half M V dot V या हाफ एम वी स्क्वायर, उसमें डायरेक्शन का कोई रोल नहीं आएगा। तो पहले काइनेटिक एनर्जी जो है बाद में भी वही है, चेंज जीरो है, और मोमेंटम में चेंज आपका टू एम वी आ गया है। So option number C is the correct choice.